के ड्राइवर थे, उन्होंने इसमें झूठा कांड प्रतिवेदित कराया। अपने मालिक को जो ट्रक का ट्रक में जो सामान लोड था उसके जो ओनर थे उनको झूठी सूचना दी। ट्रक की कपड़ा था उसका लगभग अस्सी परसेंट कपड़ा हम लोगों ने जब्त कर लिया है, जो लगभग एक सौ अठारह बोरियों में है, चूँकि उन्होंने खोल दिया था उस पर। पाँच लाख साठ हज़ार रुपये भी हम लोगों ने जब्त किए हैं इसमें। और इसमें निश्चित रूप से जो टीम है उसने बहुत अच्छा कार्य किया है। और
और दबाएं बेल आइकन हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
कि मुजफ्फरपुर जिले के अलग अलग मामले जो है सामने आते रहते हैं। ऐसे में एक और नया एक मामला सामने आया है, जहां पर कपड़े से लदे एक ट्रक जो है गायब हो गया था, जिसको लेकर पुलिस लगातार शिनाख्त कर रही थी। वही आपको बता दें कि ट्रक मालिक के द्वारा जो है मनियारी थाने में लिखित आवेदन दिया गया था, जिसके बाद पुलिस के सूझबूझ के बीच जो है पुलिस ने इसका उद्भेदन कर दिया है। वही आपको बता दें कि एस एस पी ने साफ तौर पे कहा कि बहुत बड़ी कामयाबी मिली है। वही अस्सी प्रतिशत से ऊपर कपड़े को जो है बरामद कर लिया गया है, जो महंगे डिमांड किए जाते हैं, जो कपड़े लोग पहनते हैं, उसका गाड़ी जो है गायब हो गया था, जिसके बाद उसमें कई लोगों का नाम सामने आया है और गिरफ्तारी भी हुई है। और आपको बता दें कि साढ़े पाँच लाख से ऊपर कैश भी बरामद की गई है, जिसकी जानकारी खुद एस एस पी राकेश कुमार ने दी है। उन्होंने कहा कि ऐसे मामला का जो है हमने उद्भेदन किया है, आगे क्या कुछ कर रहे हैं एस एस पी राकेश, खुद सुनिए।
राकेश, मैं मोबाइल पीछे करो।
ट्रक की लूट हो जाने का मामला प्रकाश में आया था और जो कोलकाता से चलकर नरकटियागंज की ओर जा रहा था और इसमें रेडीमेड कपड़े लोड थे। और इस सूचना के आधार पर मनियारी थाने में कांड दर्ज किया गया था, जिसमें पश्चिमी के पुलिस उपाधीक्षक अभिषेक आनंद के नेतृत्व में एक टीम काम कर रही थी, जिसमें मनियारी के थाना अध्यक्ष और जो हम लोगों की डी आई यू की टीम है वो भी लगातार प्रयासरत थी। और इसमें शुरुआती स्तर पर दो लोगों की गिरफ्तारी की गई थी, जिसमें एक का नाम हमजा अली है, दूसरे का नाम मोहम्मद अल्तमस है। इन दोनों को पुनः रिमांड पर लिया गया और फिर इनसे पूछताछ की गई और उसके आधार पर फिर से दो लोगों की और गिरफ्तारी की गई, जिसमें एक का नाम वकास अली है और एक का नाम उमेश कुमार है। इस पूरे ही प्रकरण में जो वास्तविकता सामने आई वो ये थी कि वास्तव में लूट का मामला नहीं था, बल्कि इन चारों लोगों ने ही आपस में मिलकर प्लान तैयार किया था। और जो ट्रक के ड्राइवर थे उन्होंने इसमें झूठा कांड प्रतिवेदित कराया। अपने मालिक को जो ट्रक का ट्रक में जो सामान लोड था उसके जो ओनर थे उनको झूठी सूचना दी ट्रक के लोड हो जाए लूट हो जाने की, और उस पूरे ही सामान को वैशाली जिला अंतर्गत एक बलीगांव थाना है, वहाँ पे एक व्यक्ति हैं जिनको बेचा गया था। इसमें से जितना भी कपड़ा था उसका लगभग अस्सी परसेंट कपड़ा हम लोगों ने जब्त कर लिया है, जो लगभग एक सौ अठारह बोरियों में है, चूँकि उन्होंने खोल दिया था उस पैकेट्स को। इसके अतिरिक्त पाँच लाख साठ हज़ार रुपये भी हम लोगों ने जब्त किए हैं इसमें। और इसमें निश्चित रूप से जो टीम है उसने बहुत अच्छा कार्य किया है और जो भी इस टीम इसमें लगी थी उनको हम लोग पुरस्कृत भी करेंगे।
प्लानिंग का सर मकसद मकसद क्या थी?
प्लानिंग तो इनकी यही थी कि इस सामान को आपस में बांट लेना है और मार्केट में बेच देना है और जो माल के ओनर हैं उनको बताना है कि लूटपाट हो गई।
सर, इसमें मास्टरमाइंड कौन था, प्लानिंग सर कौन किया था?
यही इसके मुख्य मास्टरमाइंड उमेश कुमार थे।
आपने सुना कि साफ तौर पे एस एस पी राकेश कुमार ने बताया कि लगातार इसको लेकर मामले को उद्भेदन करने के लिए लगातार छापेमारी चल रही थी। इसी कड़ी में जो है इसका उद्भेदन कर दिया गया है। ऐसे ही खबर देखने के लिए YouTube channel पर बने रहे ताकि हर एक अपडेट आपको मिलता रहे। तब तक के लिए याद दीजिए, जय हिंद, जय भारत।